ईरान के सेना कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी के मारे जाने के बाद ईरान और अमेरिका के बीच काफ़ी तनाव का माहौल बना हुआ है। कल यानी बुधवार को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने राष्ट्र को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने ईरान को लेकर जवाबी कार्रवाई या हमले को लेकर कोई भी बात नहीं कही। बता दें कि ट्रंप ने ईरान के परमाणु हथियार को लेकर टिप्पणी जरूर की। ट्रंप ने इस संबोधन के कुछ घंटों बाद ही ईरान ने एक बार फिर अपने तेवर दिखा दिए और इराक की राजधानी बगदाद में अमेरिकी दूतावास को निशाना बनाकर दो रॉकेट से हमला किया। सामने आ रही खबरों के मुताबिक ईरान के रॉकेट्स ग्रीन जोन में गिरे। हालांकि अब तक किसी भी तरह के कोई नुकसान की खबर सामने नहीं आई है। हालांकि ईरान ने अपने इस हमले में करीब 80 अमेरिकी सैनिकों के मारे जाने का दावा किया है, लेकिन ट्रंप ने ईरान के इस दावे को मानने से इनकार कर दिया है। ट्रंप ने हमला होने के लिए हामी भरी, लेकिन उनका कहना है कि इस हमले में किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.